Hello students, welcome to Shivshankar ji के जीएस। शिवशंकर जी के जीएस में आपका फिर से स्वागत है। तो स्टूडेंट्स, आप लोग का चल रहा था पारामेडिकल प्रवेश परीक्षा 2022 के लिए PHYSICS का, चाहे पीएम हो या पीएमएम हो, दोनों के लिए बहुत ही important question, VVI question. Video पूरा देखना है और चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। तो यहाँ पे आपका पहला नंबर क्वेश्चन कहता है, त्वरित आवेश उत्पन्न करती है। ऑप्शन ए अल्फा किरणें, ऑप्शन बी गामा किरणें, ऑप्शन सी बीटा किरणें और ऑप्शन डी विद्युत चुंबकीय तरंग। तो त्वरित आवेश जो उत्पन्न करती है वह आपका विद्युत चुंबकीय तरंग उत्पन्न करती है। राइट आंसर यहाँ पे हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, जब किसी आमापी को शंट किया जाता है तो इसकी सीमा क्षेत्र ऑप्शन ए बढ़ती है, ऑप्शन बी घटती है, ऑप्शन सी स्थिर होती है और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो जब किसी अमापी को शंट किया जाता है तो इसकी सीमा क्षेत्र जो होती है वो बढ़ जाती है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव की खोज की थी। ऑप्शन ए एम्पियर ने, ऑप्शन बी ऑस्टेड ने, ऑप्शन सी फ्लेमिंग ने और ऑप्शन डी फैराडे ने। तो देखिए, विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव की जो खोज किए थे वो ऑस्टेड ने। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, धारावाही वृत्तीय कुंडली के केंद्र पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र रहता है। ऑप्शन ए कुंडली के तल में, ऑप्शन बी कुंडली के तल के लंबवत, ऑप्शन सी कुंडली के तल से 45 डिग्री पर और ऑप्शन डी कुंडली के तल से 180 डिग्री पर। तो धारावाही वृत्तीय कुंडली के केंद्र पर जो उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र होता है वह रहता है आपका कुंडली के तल के लंबवत रहता है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। ऑप्शन ए सीधे धारावाही तार से, ऑप्शन बी वृत्तीय लूप में धारा के प्रवाह से उसके केंद्र पर, ऑप्शन सी वृत्तीय लूप में धारा के प्रवाह से उसकी अक्ष पर और ऑप्शन डी में दिया है परिनालिका में धारा के प्रवाह से उसके भीतर। देखिए क्वेश्चन कहता है कि एक समान चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, तो एक समान जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है वो परिनालिका में धारा के प्रवाह से उसके भीतर होता है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, लॉरेंज बल की दिशा ज्ञात करने का नियम है। ऑप्शन ए फ्लेमिंग का बाएं हाथ का नियम, ऑप्शन बी फ्लेमिंग का दाएं हाथ का नियम विपरीत और ऑप्शन सी मैक्सवेल का दाएं हाथ का कॉर्क स्क्रू नियम काम को, और ऑप्शन डी एम्पियर का तैरने का नियम। तो देखिए लॉरेंज बल की जो दिशा ज्ञात करने का नियम है वह है आपका फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम, क्योंकि फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम से लॉरेंज बल की दिशा ज्ञात करने का नियम है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, एक तार में विद्युत धारा पश्चिम से पूरब की ओर प्रवाहित हो रही है जो कि उत्तर की ओर दिष्ट चुंबकीय क्षेत्र में रखा है, तो तार पर कार्यशील बल की दिशा होगी। ऑप्शन ए में दिया है पूर्व की ओर, ऑप्शन बी में दिया है पश्चिम की ओर, ऑप्शन सी में दिया ऊर्ध्वाधर के नीचे की ओर, और ऑप्शन डी में दिया है ऊर्ध्वाधर के ऊपर की ओर। तो देखिए कहता है कि एक तार में विद्युत धारा पश्चिम से पूर्व की ओर प्रवाहित हो रहा है जो कि उत्तर की ओर दिष्ट चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है, तो तार कार्यशील बल की जो दिशा होगा वो होगा ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर। तो यहाँ पे right answer option number D. अगला क्वेश्चन कहता है, चल कुंडली धारा मापी में कुंडली के मध्य नरम लोहे की क्रोड रखते हैं ताकि, ऑप्शन ए में दिया चुंबकीय क्षेत्र समरूप हो जाए, ऑप्शन बी चुंबकीय क्षेत्र का मान प्रबल एवं त्रैज हो जाए, और ऑप्शन सी चुंबकीय क्षेत्र केवल त्रैज हो जाए, और ऑप्शन डी कुंडली का प्रतिरोध शून्य हो। तो देखिए यहाँ पे कहता है कि चल कुंडली धारा मापी में कुंडली के मध्य नरम लोहे की जो क्रोड रखते हैं ताकि चुंबकीय क्षेत्र का मान जो है प्रबल एवं त्रैज हो जाए। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, समरूप वेग से चलायमान आवेश उत्पन्न करता है। ऑप्शन ए केवल विद्युतीय क्षेत्र, ऑप्शन बी केवल चुंबकीय क्षेत्र, ऑप्शन सी विद्युत चुंबकीय क्षेत्र, और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो देखिए कहता है कि समरूप वेग से चलायमान आवेश जो उत्पन्न करता है वह विद्युत चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करता है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, रिजु धारा की चुंबकीय बल रेखाएं होती है। ऑप्शन ए धारा के चारों ओर वृत्तीय, ऑप्शन बी धारा के समानांतर तथा सरल रेखीय, ऑप्शन सी धारा के अभिलंबवत तथा सरल रेखीय, और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो रिजु धारा की जो चुंबकीय बल रेखाएं होती है वह धारा के चारों ओर वृत्तीय रेखाएं होती है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, शंट के प्रयोग में धारा मापी की सुग्राहिता ऑप्शन ए में दिया है घट जाती है, ऑप्शन बी में दिया है बढ़ जाती है, ऑप्शन सी में दिया है अपरिवर्तित रहती है और ऑप्शन डी में दिया है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए शंट के प्रयोग में धारा मापी की जो सुग्राहिता है वह आपका घट जाता है। तो right answer option number A. उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, गैल्वेनोमीटर को वोल्ट मीटर में परिवर्तित करने के लिए हमें क्या परिवर्तित करना चाहिए? ऑप्शन ए में दिया है कम प्रतिरोध गैल्वेनोमीटर से श्रेणी क्रम जोड़ना, ऑप्शन बी में दिया है उच्च प्रतिरोध गैल्वेनोमीटर के समानांतर, ऑप्शन बी में दिया है कम प्रतिरोध गैल्वेनोमीटर के समानांतर जोड़ना चाहिए और ऑप्शन डी में दिया है उच्च प्रतिरोध गैल्वेनोमीटर के समानांतर जोड़ना चाहिए। तो देखिए गैल्वेनोमीटर को वोल्ट मीटर में परिवर्तित करने के लिए हमें जो परिवर्तित करना चाहिए वो आपका उच्च प्रतिरोध गैल्वेनोमीटर के समानांतर जोड़ना चाहिए। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन है, एक आदर्श परिनालिका की धारा दुगनी कर देने पर इसके अंदर चुंबकीय प्रेरण सदिश का परिमाण ऑप्शन ए दुगना हो जाएगा, ऑप्शन बी सामान्य रहेगा, ऑप्शन सी आधा रह जाएगा और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन कहता है कि एक आदर्श परिनालिका की धारा अगर दुगनी कर देने पर इसके अंदर जो चुंबकीय प्रेरण सदिश परिमाण होगा वह दुगना हो जाएगा। राइट आंसर यहाँ पे हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, जब किसी एमीटर को शंट किया जाता है तो इसकी माप सीमा ऑप्शन ए बढ़ती है, ऑप्शन बी घटती है, ऑप्शन सी स्थिर रहती है और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो जब किसी एमीटर को शंट किया जाता है तो इसकी माप सीमा जो है बढ़ती है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, गैल्वेनोमीटर को वोल्ट मीटर बनाने में जरूरत है। ऑप्शन ए उच्च प्रतिरोध का, ऑप्शन बी निम्न प्रतिरोध का, ऑप्शन सी संधारित्र का और ऑप्शन डी प्रेरण कुंडली का। तो गैल्वेनोमीटर को वोल्ट मीटर बनाने में जो जरूरत है वह है आपका उच्च प्रतिरोध का। Right answer option number A. उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, दो गतिशील आवेशों के बीच बल लगता है। ऑप्शन ए केवल कूलम्ब बल, ऑप्शन बी चुंबकीय बल भी और ऑप्शन सी नाभिकीय बल और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। देखिए कहता है दो गतिशील आवेशों के जो बल लगता है वह आपका चुंबकीय बल भी लगता है। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर बी।
उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, दो समानांतर तारों में विपरीत दिशाओं में धाराएं प्रवाहित होती है, वे ऑप्शन ए एक दूसरे को विकर्षित करते हैं, ऑप्शन बी एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, ऑप्शन सी एक दूसरे पर कोई बल नहीं लगते हैं और ऑप्शन डी एक दूसरे के धाराओं को नष्ट करते हैं। तो देखिए, दो समांतर ताराओं में विपरीत दिशाओं में धाराएं जो प्रवाहित होता है तो विपरीत दिशाओं में प्रवाहित होता है तो एक दूसरे को क्या करते हैं, विकर्षित करते हैं। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर ए, एक दूसरे को विकर्षित करते हैं। उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन आपका कहता है, चल कुंडली गैल्वेनोमीटर के बनाने का सिद्धांत है। ऑप्शन ए धारा का चुंबक पर प्रभाव, ऑप्शन बी धारा का ऊष्मीय प्रभाव, ऑप्शन सी धारा का रासायनिक प्रभाव और ऑप्शन डी चुंबक का धारा पर प्रभाव। तो चल कुंडली गैल्वेनोमीटर के बनाने का जो सिद्धांत है वह है धारा, चुंबक का धारा पर प्रभाव। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, चल कुंडली गैल्वेनोमीटर की सुग्राहिता बढ़ाई जा सकती है। ऑप्शन ए कुंडली में फेरों की संख्या घटाकर, ऑप्शन बी चुंबकीय फ्लक्स को बढ़ाकर, ऑप्शन सी कुंडली के क्षेत्रफल को घटाकर और ऑप्शन डी प्रति एकांक ऐंठन को बढ़ाकर। तो चल कुंडली गैल्वेनोमीटर की सुग्राहिता बढ़ाई जा सकती है, वह आपका चुंबकीय फ्लक्स को बढ़ाकर चल कुंडली गैल्वेनोमीटर की सुग्राहिता बढ़ाई जा सकती है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, चुंबकीय क्षेत्र का एसआई मात्रक है। Option A tesla, option B weber और ऑप्शन सी हेनरी और ऑप्शन डी फैराडे। तो चुंबकीय क्षेत्र का जो एसआई मात्रक है वह है आपका टेस्ला। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए टेस्ला। तो स्टूडेंट्स ये था इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक हमारे चैनल पर बने रहिएगा।